यहाँ पे आप जो है रिजल्ट को देख सकते हैं, इसीलिए वीडियो को जो है पूरा एंड तक देखिए। तो चलिए वीडियो को जो है शुरू। दोस्तों ओल्ड रिक्वेस्ट जब रहते हैं तो ऑप्शन नहीं आता है, जब नए यहाँ पे ओल्ड रिक्वेस्ट रहते हैं तब ऑप्शन नहीं आता है। अब देख सकते हैं दोस्तों, जैसे ही मेरे को न्यू रिक्वेस्ट आई, मेरे भाई ने ऊपर दोस्तों ये नवीद मुल्ला करके रिक्वेस्ट भेजी, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरी प्रोफाइल के अंदर फॉलोड बाय वन पर्सन करके आने लग गया दोस्तों। आपको चाहिए तो रिफ्रेश भी करके दिखाता हूँ। अभी जो जो मेरे को फॉलो रिक्वेस्ट भेजते जाएगा, फॉलो करते जाएगा, यहाँ follower two person, follow by three person ऐसे दिखाएगा दोस्तों। ओल्ड रिक्वेस्ट काउंट नहीं करता दोस्तों। पहले और एक बात दोस्तों, ये लाल बटन को क्लिक कर कर Subscribe कर लीजिए मेरे चैनल Technical Times को, और ये बेल आइकन को दबाकर यहाँ पे ऑल पे क्लिक कर लीजिए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले अपने एंड्रॉइड डिवाइस में पाने के लिए। मैं जब भी नया वीडियो डालूंगा आप मेरा नोटिफिकेशन के जरिए वीडियो देखकर दोस्तों भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। उससे जो है आप जो है बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाकर बहुत सारी नॉलेज गेन कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को जो है शुरू करते हैं। मैंने बताया था दोस्तों, आपका किसी भी Facebook का ऐप ओपन कर लीजिए। पहले दोस्तों थोड़े लोगों का क्या होता है, Facebook के मतलब Facebook लाइट के अंदर ओपन नहीं होता है, Facebook में होता है। <clears throat> दोनों में किस तरीके से करते हैं दिखाऊंगा दोस्तों। तो Facebook लाइट को ओपन कर लीजिए। ओपन कर देने के बाद मेरा पासवर्ड है, रुकिए ओपन कर लेता हूँ। मैंने यहाँ पे टॉप राइट कॉर्नर पे क्लिक करना है दोस्तों। क्लिक कर देने के बाद कुछ इस तरीके से ओपन होगा। तो आपको नीचे जाना है यहाँ पे स्लाइड डाउन करके। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सेटिंग्स, ये वाला जो सेटिंग्स आ रहा है इसके ऊपर क्लिक कर लीजिए। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से आ जाएगा दोस्तों। तो आपको यहाँ पे नीचे जाना है दोस्तों। नीचे जाने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं फॉलोअर्स एंड पब्लिक कंटेंट, ये फॉलोअर्स एंड पब्लिक कंटेंट जो आ रहा है इसके ऊपर क्लिक कर लीजिए दोस्तों। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद ये सबसे पहले वाला जो आ रहा है दोस्तों, who can follow me only, यहाँ पे जो फ्रेंड्स दिखा रहा है इसको दोस्तों पब्लिक कर लीजिए। ये Facebook लाइट में यहाँ पे पब्लिक कर लीजिए। अगर आपका ये ऑप्शन नहीं आ रहा है दोस्तों तो आप ये मेरे ऊपर आई बटन में एक लिंक होगी, आप वहाँ से देखकर वीडियो क्यों नहीं आ रहा है पता लगा सकते हैं दोस्तों। आपका क्यों नहीं आता दोस्तों, एक तो Facebook लाइट ऐप में नहीं आता कभी-कभी, नहीं तो दूसरी बात दोस्तों आपकी एज जो है माइनर रहती है दोस्तों, उसे मेजर कर लीजिए। तो यहाँ पे भी वो Facebook का ऐप ओपन कर देने के बाद टॉप राइट कॉर्नर पे क्लिक कर लीजिए। अगर Facebook लाइट में नहीं आ रहा है तो Facebook के ऐप में एक बार चेक कर लीजिए। मैंने यहाँ पे क्या करना है, आपको सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पे क्लिक करना है। इसके अंदर सेटिंग्स पे क्लिक कर लीजिए। सेटिंग्स पर क्लिक कर देने के बाद यहाँ पे भी नीचे जाइए, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं फॉलोअर्स एंड पब्लिक कंटेंट, ये वाला जो ऑप्शन आ रहा है इस पर क्लिक कीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं who can follow मी, ये वाला जो फर्स्ट वन है ये फ्रेंड्स पे होगा दोस्तों, इसे पब्लिक कर लेना है। Facebook लाइट में हो गया तो ठीक, नहीं होगा तो Facebook का ऐप ओपन करके यहाँ पे पब्लिक कर लीजिए। इतना करते ही काम हो नहीं जाएगा दोस्तों। इसके बाद में आपको क्या करना है वो भी बताऊंगा, वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। इसके बाद में चलिए Facebook लाइट को ही ओपन कर लेते हैं। इसके बाद में आपको क्या करना है, ये तो पब्लिक हो गया दोस्तों, यहाँ पे अपडेट हो जाएगा ऑटोमेटिक, मैंने बैक ले लीजिए। इसके बाद में यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाला फ्रेंड्स का आपको क्लिक करना है दोस्तों। आपको यहाँ पे दोस्तों फ्रेंड रिक्वेस्ट पेंडिंग रहनी चाहिए। ये वाले फ्रेंड रिक्वेस्ट जो है दोस्तों, ये जो मेरे पुराने फ्रेंड रिक्वेस्ट है, इससे कुछ भी नहीं होगा। न्यू अभी न्यू फ्रेंड रिक्वेस्ट आनी चाहिए। मैं मेरे भाई को बोल के अभी दोस्तों फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजने लगाऊंगा, तो उसके बाद में न्यू फ्रेंड रिक्वेस्ट आएंगे तो आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे टॉप राइट कॉर्नर पे क्लिक कीजिए, आपकी प्रोफाइल में जाइए।
यहाँ पे आप देख सकते हैं रिलेशनशिप स्टेटस के नीचे दोस्तों फॉलोड बाय करके ऑप्शन आएगा, अभी नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे आपको एडिट प्रोफाइल पे क्लिक करना है। यहाँ पे सबसे नीचे यहाँ पे दिखाई देगा followed by one person, followed by two person करके। अभी मेरे भाई को रिक्वेस्ट भेजने लगाता हूँ, उसके बाद मैं आपको वीडियो बना के दिखाऊंगा कि ये कैसे आता है। चलिए तो चलिए आगे का वीडियो कंटिन्यू करते हैं। मेरा भाई जो है रिक्वेस्ट भेज चुका है मेरे को, तो आपको यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ऊपर दिखा रही होगी न्यू फ्रेंड रिक्वेस्ट। ये सेटिंग कर देने के बाद यहाँ पे जो दोस्तों नवीद मुल्ला करके जो आ रहा है, मेरा भाई है दोस्तों, उसने मेरे को रिक्वेस्ट भेज दिया है। भेज देने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे टॉप राइट पे ही क्लिक करना है। यहाँ पे आपकी प्रोफाइल को ओपन कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं direct followed by one person करके यहाँ पे दिखा रहा है दोस्तों। इस तरीके से कर देते ही आपको डायरेक्ट न्यू रिक्वेस्ट आना चाहिए दोस्तों। ओल्ड रिक्वेस्ट काउंट नहीं करता, न्यू रिक्वेस्ट काउंट करता है। आपको न्यू रिक्वेस्ट आना ज़रूरी है। इसके बाद यहाँ पे फॉलोड बाय वन पर्सन, अब इस दो, अभी फिर से कोई रिक्वेस्ट भेजेगा तो टू परसेंट थ्री परसेंट अगर आप एक्सेप्ट करोगे रिक्वेस्ट तो दोस्तों वो फ्रेंड बन जाएगा, ये फॉलोड बाय वन पर्सन चला जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पे आपको प्रोफाइल में जाने का एडिट प्रोफाइल करके मारना है। यहाँ पे देखिए इंट्रो के अंदर एडिट जो आ रहा है इधर मारना है दोस्तों। ये फॉलोड बाय वन पर्सन एक क्लिक है, इसको बंद करेंगे तो सेव मार देंगे तो यहाँ पे देखिए प्रोफाइल पे नहीं दिखाई देगा। तो अगर आपको यहाँ पे एडिट प्रोफाइल में जाकर ये इंट्रो जो दिखा रहा है ऐड, सॉरी इंट्रो जो दिखा रहा है यहाँ पे ऐड मार लीजिए, फॉलोड बाय वन पर्सन इसको क्लिक कर लीजिए और सेव पे मार दीजिए दोस्तों। इसके बाद में आपको यहाँ पे कितने लोग फॉलो कर रहे हैं दिखाई देगा दोस्तों। बहुत आसानी के साथ दोस्तों इस तरीके से आप जो है followers on Facebook setting, Facebook follower setting या how to activate followers on Facebook, सभी एक ही वीडियो है दोस्तों, इस तरीके से ऑन कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आता है लाइक कीजिए, इसके अलावा भी कुछ सवाल नीचे बिंदास कमेंट कर दीजिए। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।